Hello friends, welcome to my channel nature for you. आज जो आप प्लांट देख रहे हैं, इस प्लांट को ऐसा कोई नहीं होगा कि नहीं जानता होगा। हर अर्बन गार्डन में ये होता है, हर किचन गार्डन में होता है, सभी लोग इसे लगाते हैं। बहुत ईज़िली लग जाने वाला होता है, बहुत ही मेडिसिनल वैल्यू से भरा हुआ होता है। कई नामों से जाना जाता है, जैसे मैक्सिकन मिंट कहते हैं, इंडियन बोरेज कहते हैं, अजवाइन कहते हैं, कपूरवल्ली कहते हैं, ओरिगेनो प्लांट कहते हैं। तो ओरिगेनो प्लांट इसे वैसे तो ये ओरिगेनो प्लांट नहीं होता है, बट इसे ओरिगेनो प्लांट ही आप कह सकते हैं क्योंकि बिल्कुल ही सेम होता है। अगर आप दोनों प्लांट को एक साथ रख देंगे तो पहचान पाना बहुत कठिन होता है। ओरिगेनो प्लांट में जो गुण पाया जाता है वो हर चीज़ इस प्लांट में पाया जाता है, इसलिए इंडिया में इसी प्लांट का ओरिगेनो बनाया जाता है। तो आज मैं बहुत इजी मेथड से आपको ओरिगेनो बनाना बताने वाली हूँ। इतने सारे जो आप ये प्लांट देख रहे हैं एक ही गमले में लगा हुआ है, मैं बहुत सालों पहले लगाई थी और इस पे मैं अपनी पहली वीडियो इसी प्लांट पे बनाई हूँ, तो आप चाहें तो जाकर देख सकते हैं। उसमें हर चीज़ इसके बारे में बताया गया है। तो इसको मैं सबसे पहले इस पॉट में से सारे के सारे निकाल दूँगी। इसमें इतने सारे पौधे बन चुके हैं कि आपस में सबके रूट जो है एक दूसरे से ज्वाइंट हो चुका है, रूट बॉन्ड हो चुका है, एक दूसरे को जड़ जो है पकड़ लिया है, तो इस वजह से निकालने में भी मुश्किल हो रहा है। लेकिन इसमें से हटाना बहुत ज़रूरी हो गया था क्योंकि बहुत सालों से चला था प्लांट जो है बिल्कुल ओल्ड जैसा दिखने लगा था। तो मैंने सोचा कि इस कमाल के पौधे का क्यों ना बिल्कुल मार्केट में मिलने वाला ओरिगेनो बनाया जाए और बहुत ही इजी मेथड से बना करके आप व्यूअर्स को दिखाया जाए। तो इसमें जितने प्लांट तैयार हो चुके हैं, इससे लाखों प्लांट हम दूसरा प्लांट तैयार कर सकते हैं, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है क्योंकि इसे मुझे हटाना है। इतने सारे लगा कर रखने की इतनी रिक्वायर्ड नहीं है मुझे, इस वजह से मैं इसमें से निकालूंगी। तो एक दो इसमें से कटिंग ले करके और लगाऊंगी, क्योंकि इसका रूट नहीं लगाऊंगी क्योंकि रूट इसका काफ़ी हैवी रूट हो हो चुका है। तो दूसरा जो प्लांट स्टेम से काट करके लगाऊंगी तो वो आसानी से लग भी जाएगा और काफ़ी बूसी अच्छा प्लांट तैयार होगा, न्यू प्लांट की तरह दिखेगा। जैसे ये काफ़ी ओल्ड प्लांट दिख रहा है। बहुत ही आसानी से लगने वाला ये पौधा होता है। इसकी अगर पत्तियों को भी आप लगा देते हैं ईज़िली लग जाता है। इसकी रूट बॉन्डिंग को आप देख सकते हैं, बिल्कुल आपस में सिर्फ रूट से ही एक दूसरे से प्लांट जुड़ा हुआ है। इन सबको अलग करके इसके रूट्स को मैं काट करके हटा दूंगी और स्टेम्स को और लीफ को यूज करूंगी। तो स्टेम्स को तो मैं इसे आ, आ, किसी सूप में किसी और चीज़ में यूज हो जाएगा। ये देखिए कितना सारा निकला है। इसकी पत्तियां बहुत फ्लफी होती हैं, मोटी गूदेदार होती हैं, इस वजह से इसका वॉल्यूम बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन जैसे जैसे ये इसे सुखाया जाएगा वैसे वैसे इसकी वॉल्यूम कम हो जाएगी। तो इसको मैं बहुत सारा है, इस वजह से इसको बकेट में पहले वॉश करूँगी। इसमें काफ़ी मिट्टी होती है, इस वजह से पूरा अच्छे से हमें साफ़ करना चाहिए। बहुत करीब तीन चार पानी से अच्छे से डिप करके इसको क्लीन करना चाहिए ताकि इसमें कोई डस्ट ना रहे। इसे सुखाते वक्त हमें ध्यान देना चाहिए कि अगर विंटर का मौसम है तो इसे आप धूप में ही सुखाएँ, क्योंकि विंटर वाला धूप जो होता है बहुत हार्ड नहीं होता है। और अगर आप समर में सुखा रहे हैं तो इसको ढक करके पतले कपड़े से ढक के या छाए में सुखाएँ। और ठंड में आप ढकने से थोड़ा अवॉइड करें कोशिश करें, क्योंकि ये जल्दी सूख नहीं पाता है। काफ़ी मोटी पत्तियाँ होती हैं, इसलिए इसमें टाइम लगता है सूखने में। तो ये देखिए मैं स्टेम जो है अलग कर रही हूँ, इसको मैं दूसरे चीज़ में यूज़ करूँगी और पत्तियों को ही सिर्फ सुखा रही हूँ। मैं विंटर में ड्राई कर रही हूँ, इसलिए मुझे ये तीन दिन लगा सुखाने में। और सूखने के बाद इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है, बिल्कुल ड्राई हो चुका है, ये बिल्कुल क्रंची हो चुका है, हाथ से टूटने लगा है, इसका मतलब ये सूख चुका है। और यहाँ मैं बताना चाहूँगी कि ओरेगेनो बनाते वक्त आप इसी मेथड से बनाएँ, क्योंकि जो माइक्रोवेव में बनाया जाता है, लोग माइक्रोवेव में बनाते हैं, तवा पे बनाते हैं, कढ़ाई में बनाते हैं, तो इसका न्यूट्रिशन जो है काफ़ी ख़त्म हो जाता है। और माइक्रोवेव में लोग कहते हैं जल्दी से बन जाता है, पर ऐसा नहीं है, उसमें भी काफ़ी टाइम लगता है और एकदम से ड्राई किया जाता है, तो वो मेथड बहुत सही नहीं है। आप ये मेथड से बनाइए, बहुत अच्छा होता है। और इसको सुखाने के बाद इसे छान दीजिए किसी मोटी छन्नी से, क्योंकि ये खुले में सुखाया गया है, इस वजह से थोड़ा बहुत डस्ट आया होगा, वो निकल जाएगा इससे। ये देखिए लगभग फाइनल की ओर ये जा रहा है। और छानने के बाद देखिए इस, इसको इसी टाइम काफ़ी हद तक हाथ से ही तोड़ दीजिए। मिक्सी में आप इसको ग्राइंड मत करिए, कुछ लोग करते हैं लेकिन वो बारीक हो जाता है और वो सही नहीं होता है। ये हमेशा आ, बिल्कुल आपको अगर इस तरह से तोड़ के रखते हैं तो बिल्कुल रेडीमेड की तरह लगेगा। हाँ, ये लास्ट में मैं बताना चाहूँगी कि जब आप इसको सब तैयार कर लेते हैं तो थोड़ा सा एक मिनट के लिए इसे जो है माइक्रो कर दीजिए, ताकि ताकि इसमें थोड़ा बहुत अगर कोई मॉइस्चर होगा तो वो निकल जाएगा। ये सिर्फ काम इसलिए किया जा रहा है ताकि आप इसको किसी जार में रखें तो इसमें कोई भी फंगस आगे चल के ना लगे। अगर इतना आप कर देते हैं तो फंगस कभी भी नहीं लगेगा। और इसको फ्रीज़र में रख दीजिए, चाहे फ्रिज में रख दीजिए, ये कई साल तक चल जाता है। और आप देख रहे हैं कि कितना ज़्यादा ये था, लगभग पूरी एक बाल्टी था ये ओरेगेनो जब ये ग्रीन था। और सूखने के बाद देखिए इसका कितना कम क्वांटिटी बना है। ये ड्राई हो जाने पर ये काफ़ी कम हो जाता है। और कोशिश करें जितना हो सके इसे हाथ से ही तोड़ना है। और जब भी जार में इसे रखें तो बिल्कुल ही जार को सूखा होना चाहिए, बिल्कुल चाहे तो जार को भी आप थोड़ा सा धूप में रख के सुखा लें, उसके बाद इसमें भर भरें। नहीं तो इसमें फंगस लगने का चांस होता है। ये कभी कभी ऐसा हो हो जाता है। इस वजह से ये अगर इस तरह से आप करते हैं तो कभी भी फंगस नहीं लगेगा। और ये देखिए बिल्कुल ही रेडी हो गया। अब इसको मैं फ्रिज में रख दूँगी। ओरेगेनो जो है गर्म तासीर का होता है, इस वजह से विंटर में काफ़ी यूज़ करना चाहिए। वैसे भी ये बच्चों को बहुत पसंद आता है तो आप इसे किसी भी फॉर्म में बच्चों को खिला सकते हैं और इसे कई साल तक चला सकते हैं। ये ख़राब नहीं होता है इस तरह के मेथड से बनाने से। तो फ्रेंड्स, शायद आपके लिए आज का वीडियो यूज़फुल रहा होगा। तो मिलते हैं आपके साथ दूसरी वीडियो में।